इस वीडियो में HP प्रिंटर पर फ़ैक्स कनेक्शन सेटअप करने का तरीका दिखाया गया है। अपने फ़ैक्स कनेक्शन को उचित रूप से सेटअप करके आप अपने फ़ैक्स सक्षम प्रिंटर से फ़ैक्स भेज कर सकते हैं और प्राप्त कर सकते हैं। चूँकि हर फ़ैक्स कॉन्फ़िगरेशन अलग-अलग होती है, इसलिए इस वीडियो में केवल सामान्य फ़ैक्स सेटअप दिखाया गया है, जिसमें DSL मॉडेम और टेलीफ़ोन आंसरिंग मशीन शामिल है। पहले फ़ोन के उस जैक से कोई टेलीफ़ोन डिवाइस या नेटवर्किंग उपकरण निकाल दें जहां आप प्रिंटर कनेक्ट कर रहे हैं। फ़ोन जैक में फ़ोन लाइन स्प्लिटर लगाएं। फ़ोन कार्ड के एक सिरे को फ़ोन लाइन स्प्लिटर के एक पोर्ट में लगाएं और कार्ड के दूसरे सिरे को अपने DSL मॉडेम के लाइन पोर्ट में लगाएं। DSL फ़िल्टर को स्प्लिटर के अप्रयुक्त पोर्ट पर लगाएं। दूसरी फ़ोन कॉर्ड के एक सिरे को DSL फ़िल्टर के खुले पोर्ट पर लगाएं और कॉर्ड के दूसरे सिरे को प्रिंटर के पिछले भाग में एक लाइन पोर्ट पर लगाएं। दूसरी फ़ोन कॉर्ड के एक सिरे को या टेलीफ़ोन आंसरिंग मशीन पर अटैच की गई फ़ोन कार्ड के एक सिरे को प्रिंटर के पिछले भाग में दो एक्सटेंशन पोर्ट पर लगाएं। अगर आवश्यक हो तो कॉर्ड के दूसरे सिरे को टेलीफ़ोन आंसरिंग मशीन में लगाएं। अगर आपका टेलीफ़ोन आपकी टेलीफ़ोन आंसरिंग मशीन से अलग है तो दूसरी फ़ोन कॉर्ड को लाइन आउट पर या टेलीफ़ोन आंसरिंग मशीन में टेलीफ़ोन पोर्ट पर लगाएं और कॉर्ड के दूसरे सिरे को फ़ोन रिसीवर में लगाएं। अब आपके प्रिंटर के लिए फ़ैक्स कनेक्शन सेट हो गए हैं। फ़ैक्स के सर्वोत्तम निष्पादन के लिए आपको अपने प्रिंटर के कंट्रोल पैनल से निम्नलिखित सेटिंग्स समायोजित करने की ज़रूरत हो सकती है। फ़ैक्स डेटा की हानि कम करने के लिए फ़ैक्स की गति को कम करें। रिंग को आपकी टेलीफ़ोन आंसरिंग मशीन से दो रिंग ज़्यादा पर सेट करें। कनेक्शन समस्याओं का समाधान करने में मदद के लिए त्रुटि सुधार मोड बंद करें और इनकमिंग फ़ैक्स स्वचालित रूप से प्राप्त करने के लिए स्वतः उत्तर सक्षम करें। आपको hp.com/support videos पर और हमारे YouTube channel youtube.com/hpsupporthindi पर और मददगार वीडियो मिल सकते हैं।